हमने सीखा पहला, सूचक अमल एवं शार के साथ क्रिया कर नए पदार्थ बनाते हैं जिसके कारण सूचक के रंग में परिवर्तन होता है दूसरा, अमले की उपस्थिती में नीला लिटमस, लाल तथा छार की उपस्थिती में लाल लिटमस नीले रंग में परिवर्तित हो जाता है तीसरा, हम अपने आसपास पाए जाने वाले गुढ़हल एवं लाल गुलाब के फूल, लाल पत्ता गोभी, हल्दी, कचनार का फूल, आधी का उपयोग भी अमल शार सूचक के रूप में कर सकते हैं चौथा, हमारे आसपास कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो अपने गंध में परिवर्तन द्वारा अमल एवं शार की सूचना देते हैं ऐसे सूचकों को घ्राण सूचक, ओलफेक्टरी इंडिकेटर कहते हैं जैसे लॉंग का तेल, प्याज तथा वैनिला आधी पाचवा, अमल और शारक धात्वों से अभिक्रिया कर संगत लवन बना कर हाइडरोजन गैस विस्थापित करते हैं चट्वा, अमल, धातु कार्बोनेट और हाइडोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके संगत लवन, कार्बन डाई ऑकसाइड तथा जल बनाते हैं साथ्वा, शारक और धात्विक ऑकसाइड से अभिक्रिया कर लवन और जल का निर्माड करते हैं आठ्वा, अमल और शार के बीच अभिक्रिया होने पर लवण और जल का निर्माण होता है। इस अभिक्रिया को उदासीनी करण अभिक्रिया कहते हैं। 9. अमल एवम शार के जलिये विलियन विद्दूत का चालन करते हैं क्योंकि वे अपने अवियवी आइनों में विभक्त हो जाते हैं। 10. पीच मान द्वारा किसी तनो विलियन में हाइड्रोजन आइन, H प्लस आइन की मातरा को 0-14 तक के स्केल में व्यक्त किया जाता है। 11. किसी उदासीन विलियन का पीच मान साथ, अमली विलियन का पीच मान साथ से कम तथा शारिये विलियन का पीच मान साथ से अधिक होता है। 12. लवन का धनात्मक भाग शारक से आता है, जिसे शारिय मुलक तथा रिनात्मक भाग अमल से आता है, जिसे अमली मुलक कहते हैं 13. लवन की प्रकृती अमली शारिय या उदासीन हो सकती है 14. मुख्य बिंदू, की वर्ड्स, प्रती अमल, शार, शारक, सूचक, ग्राण, गंधी सूचक, उदासीनी करण अभिक्रिय, अमल वर्षा, अमली मुलक, शारिय मुलक